अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपको सिखाऊंगी फ़ेसबुक में रील डालने का तरीका। सबसे पहले आपने फ़ेसबुक के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने जो अकाउंट क्रिएट किया है, आप उस पर जाएंगे। आपने यहाँ थ्री डॉट आइकन से भी अपने अकाउंट पर जा सकते हैं। neha munawar पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने रील अपलोड करनी है। स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपके पास रील का ऑप्शन आएगा। रील्स पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे अब दे रहे हैं नो रील्स येट, यानी कि कोई भी रील अपलोड नहीं की गई है। तो आपने क्या करना है, क्रिएट रील पे जाना है। क्रिएट क्रिएट रील जब आप करेंगे तो यानी कि जो भी आप लाइव रील क्रिएट कर रहे हैं उसका ऑप्शन आएगा। तो आपने अगर लाइव डायरेक्ट रील बनानी है तो आप डायरेक्ट कैमरा ओपन करके रील बना सकते हैं। अगर आप कोई वीडियो अपलोड करना चाहते हैं रील की जगह तो आपने यहाँ पे ये दो फ़ोटोज़ का निशान बना हुआ है, आपने उस पर क्लिक करना है। ये आपके एल्बम में चला जाएगा, यानी कि आपने जो भी रील डालनी है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी गैलरी में जो आपने सेव की हुई है। लाइव अगर आप रील बनाना चाहते हैं तो डायरेक्ट वहीं से ही ऑप्शन क्लिक करके आप डायरेक्ट रील जैसे ही बनेगी वो डायरेक्ट अपलोड हो जाएगी। यहाँ पे आते हुए जो रील आपने अपलोड करनी है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे चार ऑप्शन है, audio, text, sticker, save. Sticker आपने अगर करना है तो आप स्टिकर साइड पे लगा सकते हैं। टेक्स्ट आपने कोई देना है तो टेक्स्ट भी दे सकते हैं। ऑडियो ऑडियो जब करेंगे तो आपकी कोई अगर लगी होगी या फिर आपने अगर मेहंदी आप लगा रहे हैं उसमें आपके बीच में कोई वॉइस आई होगी तो आपने यहाँ से इसे ऑफ़ कर देना है तो उसकी वॉइस बंद हो जाएगी। आगे आप यहाँ पे है ऐड म्यूज़िक। ऐड म्यूज़िक पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके फेसबुक के जो ख़ुद उसने आपको म्यूज़िक दिए हैं वो आप लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ बहुत सारे सॉन्ग हैं, किसी पर भी आप क्लिक करेंगे, अगर इस तरह आप क्लिक करते हैं तो ये सॉन्ग लग जाएगा। और अगर आप नहीं लगाना चाहते तो ये नहीं लगाएं, आप वापस इसे अनसेव कर दें तो ये वापस वाइट हो जाएगा। तो इसी तरह आप कोई भी म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। अगर आपने म्यूट पे ऐड करना है, यानी कि कोई भी म्यूज़िक नहीं लगा रहे तो ना लगाएं। ऐड वॉइस ओवर, यानी कि आप इसके ऊपर वॉइस दे रहे हैं तो आप वॉइस भी दे सकते हैं। तो आपने क्या करना है कि मेरा इसमें ऑलरेडी म्यूज़िक लगा हुआ है तो मैं ऑन कर रही हूँ। अगर नहीं आपने कोई और लगाना है तो आप ऑफ़ कर लें। तो आपने क्या करना है, आगे डन पर क्लिक करना है। डन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। प्रोसेसिंग का ऑप्शन आएगा, इसके बाद आपकी रील अपलोड हो रही है।
यहाँ पे आने के बाद अभी रील अपलोड नहीं हुई है। अभी देखिए यहाँ पे डिस्क्राइब योर रील, आपने लिखना है कि आप रील में कर क्या रहे हैं। तो मेहंदी डिज़ाइन है, आपने लिखना है मेहंदी डिज़ाइन। इसमें ये करने के बाद आपने स्पेस देना है, दो स्पेस देने के बाद आपने एक हैशटैग यूज़ करना है। हैशटैग यूज़ करने के बाद आप मेहंदी डिज़ाइन दे दें, हैशटैग इसका मेहंदी। एंड उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है पब्लिक पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ फ्रेंड्स, फ्रेंड एक्सेप्ट फ्रेंड्स, यानी कि आप खाली जो फेसबुक के आपके फ्रेंड्स होंगे खाली उन्हीं को ही दिखेगी। एंड फ्रेंड्स एक्सेप्ट यानी कि आप कुछ फ्रेंड एक्सेप्ट करना चाहते हैं, कुछ को आप कर लें और कुछ को ना करें। तो पब्लिक, पब्लिक में आपको ऑल ओवर सबको दिखेगी। इसको क्लिक करने के बाद बैक आते हैं। बैक जाने के बाद आपने करना है शेयर नाउ। यहाँ पे आ रही है अपलोडिंग रील, ये लाइन आपकी कंप्लीट हो रही है। अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लेता है ये, जितनी बड़ी वीडियो होगी उतना ज़्यादा टाइम लेगा अपलोडिंग में। व्यू, ठीक, आपकी रील अपलोड हो चुकी है। आप स्क्रॉल कर लें एंड बैक पे आप जाएंगे होम पेज पे अपने फेसबुक के, स्क्रॉल कर लें एंड अगेन आप अपने अकाउंट पे जाएंगे तो ये आपकी रील, रील के ऑप्शन में आएंगे तो ये आपकी रील हो गई अपलोड। और जब आप होम पेज पे आएंगे तो ये होम पेज पे भी आपकी रील नीचे सामने शो हो गई है होम पेज पे। कोई भी अगर इस वक्त जब आपने वीडियो अपलोड की होगी उसी टाइम अगर कोई भी फेसबुक के होम पेज पे आएगा तो आपकी वीडियो डायरेक्टली सामने होम पेज पे आ जाएगी। तो ये है वीडियो, ये है रील अपलोड करने का तरीका। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड थैंक्स फॉर watching.